हेलो फ्रेंड्स, मैं नीता और आप देख रहे हैं Nita Singh's Dil ki baat। आज की वीडियो है एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्नामेंटल प्लांट के बारे में, जिसे हम pedilenthus या devil's backbone के नाम से जानते हैं। पूरी गर्मी और मानसून में ये बहुत ही अच्छा ग्रो करता है। अपने पॉट के हिसाब से ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया है, इसकी थोड़ी सॉफ्ट प्रूनिंग करूँगी। हल्की कटाई छटाई को सॉफ्ट प्रूनिंग कहते हैं। ये वेरीगेटेड वाला है। इसकी पत्तियां हरे और सफ़ेद दो रंगों में बहुत ही सुंदर लगती हैं। हल्की प्रूनिंग के बाद अब ये अच्छे शेप में आ गया है। पूरी गर्मी तो ये हरा भरा रहता है, लेकिन जैसे ही सर्दियां आती हैं इसकी पत्तियों का सफ़ेद रंग गुलाबी रंग में परिवर्तित होने लगता है। ऐसा क्यों होता है मुझे नहीं पता, लेकिन इसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। इसका कारण यदि आप लोगों को पता हो तो मुझे कमेंट करके अवश्य बताएं। विंटर इनका डोरमेंसी पीरियड होता है। इस समय ये अपनी सारी पत्तियां गिरा देती है। बिना पत्तियों के खाली ब्रांचेस देखने में अच्छी नहीं लगती, तो इस समय मैं इसकी हार्ड प्रूनिंग कर देती हूँ। प्रूनिंग की वजह से प्लांट बहुत घना हो जाता है और देखने में सुंदर लगता है। ये लास्ट ईयर मैंने यहाँ से कट किया था तो ढेर सारी ब्रांचेस निकली थी। कटे हुए पार्ट आपको दिख रहे होंगे। इस प्लांट को हम कटिंग से बड़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे भी मैंने एक छोटे से कटिंग से ही ग्रो किया था। चूँकि मैं हार्ड प्रूनिंग कर रही हूँ इसलिए ज़्यादा ज़्यादा काट रही हूँ। तो लीजिए, प्रूनिंग भी कंप्लीट हो गई और इन कटिंग्स को मैं अपने गार्डन में लगा दूँगी। जैसा कि मैंने बताया कि इसे devil's backbone भी कहते हैं, शायद इसके शेप के कारण ये ब्रांच हमारे बैकबोन के जैसी लग रही है, पर डेविल्स क्यों? क्योंकि ये प्लांट थोड़ा पॉइजनस होता है। इसकी ब्रांचेस को कट करने से एक सफ़ेद रंग का लिक्विड निकलता है जो टॉक्सिक होता है, इसलिए कटिंग करने के बाद हाथों को अच्छी तरह वॉश करना ना भूलें। अब कुछ बातें इसके केयर टिप्स की। फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही हार्डी प्लांट है और बिल्कुल भी केयर नहीं मांगता। मेरे पास ये पाँच छः साल से इसी पॉट में है और मैंने आज तक इसकी रिपोर्टिंग भी नहीं की। फिर भी इतनी अच्छी तरह ग्रो करता है कि साल में दो से तीन बार प्रूनिंग करनी पड़ती है। किसी खास फर्टिलाइज़र की भी आवश्यकता नहीं पड़ती इसे, लेकिन यदि आप देना ही चाहते हैं तो गोबर की खाद दे सकते हैं। और ना ही इसमें किसी कीड़े का अटैक होता है, मैंने तो आज तक नहीं देखा। इसे आप इंडोर या आउटडोर दोनों ही कंडीशन में ग्रो कर सकते हैं। इसे ब्राइट लाइट पसंद है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं। पानी भी कम चाहिए इसे, इसलिए बार बार वाटरिंग ना करें। इसकी केयर जितनी आसान है उतना ही आसान है इसे ग्रो करना। कटिंग लग चुकी है मेरी और नए नए सूट्स भी निकल रहे हैं। अब सारे कटिंग्स तैयार हैं ट्रांसप्लांटिंग के लिए। मैं आपको इनके रूट्स दिखाती हूँ।
सभी में बहुत अच्छे से रूट्स भी आ गए हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए आए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।